जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री गौरी शंकर जी भगवान की, जय श्रावण मास महात्म्य की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं श्रावण मास महात्म्य के 20वें अध्याय की परम सुंदर कथा, जो कि इस प्रकार है। भगवान शिव शंकर जी महाराज सनत कुमार जी से कहने लगे हैं कि हे सनत कुमार जी, आपके समक्ष अब त्रयोदशी के दिन के कार्य को कहता हूँ। उस दिन कामदेव की सोलह उपचारों से पूजा करें। अशोक, मालती, पद्म, देवप्रिय कोसुंभ, बकुल तथा अन्य मादक पुष्प तथा लाल चावल, पीले चंदन, सुगंधित शुभ द्रव्य, पौष्टिक जनक द्रव्य और दूसरे वीर्यवर्धक द्रव्यों का नैवेद्य समर्पण कर मुख रोचक पान दें। उस पान में शुभ चिकनी सुपारी, कत्था, चूना, जावित्री, जायफल, लौंग, इलायची, गिरी के अल्प अल्प टुकड़े, केसर, कपूर तथा सोने चांदी के तबक ऊपर से लगे हों। मगही पान सफेद वर्ण के, परिपक्व, अधिक रोज के, पुराने अच्छे रस युक्त हों। ऐसे पान को शंबरासुर के शत्रु की प्रीति के लिए दे देवें। माक्षिक मल सार द्वारा निर्मित मोमबत्तियों से आरती कर पुष्पांजलि देवें। कामदेव के नामों को कहकर प्रार्थना करें कि हे भगवान, इस पूजा से आप सुप्रसन्न हो। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी के दिन कामदेव अर्चित हो जाने से प्रवृत्ति मार्ग लंपट जीव को आप अत्याधिक वीर्य तथा पुष्टि देते हैं और निवृत्ति मार्ग में लगे हुए निरत जीव के काम रूपी विकार को हर लेते हैं। इतनी कथा सुनाकर भगवान शिव शंकर जी महाराज सनत कुमार जी से कहने लगे हैं कि हे मानद, आपसे मैंने त्रयोदशी के कार्य को कहा है, अब आप चतुर्दशी रोज के कार्य को सुने। हे विप्रवर, जो अष्टमी के रोज आपसे देवी का पवित्रारोपण कहा है, उसी रोज ना किया हो तो उसे चतुर्दशी तिथि के रोज करे। भगवान शिव शंकर जी को चतुर्दशी के रोज पवित्रारोपण करे। देवी तथा विष्णु तुल्य ही पवित्र का निर्माण प्रकार है। केवल प्रार्थना तथा नाम भेद की कल्पना करें, बाकी विधि पहले के तुल्य ही है, फल आदि पहले के तुल्य ही हैं। हे सनत कुमार जी, जो मनुष्य श्रावण मास में इस प्रकार भगवान शिव शंकर जी की प्रसन्नता के लिए पवित्रारोपण करता है, उसको जीवन में सभी तरह के सुख संपत्ति आनंद प्राप्त हो जाते हैं और उसे भगवान श्री गौरी शंकर जी की अनंत कृपा मिलती है। ऐसे भक्त जो सदा श्रद्धा भावना से भगवान शिव शंकर के चरणों में अपना मन लगाकर रखते हैं, वो सदा भगवान के प्रिय होते हैं। ऐसे भक्तों पर भगवान हर तरह की कृपा करते हैं। हे सनत कुमार जी, मनुष्य का जीवन भगवान की कृपा से मिलता है और इस मनुष्य जीवन को सफल तभी कहा जा सकता है जब मनुष्य प्रत्येक क्षण को भगवान के चरणों में लगाए। मनुष्य जीवन प्राप्त करके अगर सारा जीवन भोग विलास में व्यतीत कर दिया, सांसारिक सुखों में उसको व्यतीत कर दिया, तो भगवान की कृपा को प्राप्त नहीं किया जा सकता। और जिसको भगवान की कृपा नहीं मिलती वह कभी भी इस अपार भवसागर से पार नहीं हो सकता। हे सनत कुमार जी, मनुष्य जीवन भगवान की कृपा से मिला है, लेकिन ये मनुष्य जीवन क्षण भंगुर है, ना जाने किस घड़ी ये शरीर नष्ट हो जाए। ऐसा स्मरण रख के सदा अपने मन को भगवान के चरणों में लगाकर रखना चाहिए, क्योंकि जिसका मन भगवान के चरण कमलों में लगा हुआ है उसको सभी सांसारिक सुख प्राप्त होते हैं, उसके दुखों को भगवान दूर कर देते हैं, उसके सभी पापों का नाश भगवान की कृपा से हो जाता है और उसको संसार में सभी तरह के सुख प्राप्त होते हैं और अंत समय में उसको भगवान के धाम की प्राप्ति हो जाती है। ये सनत कुमार जी, इसलिए मनुष्य जीवन प्राप्त करके सदा भगवान के चरणों में लगे रहना चाहिए। भगवान शिव शंकर जी महाराज जी के श्रीमुख से इस कथा को सुनकर सनत कुमार जी भगवान शिव शंकर भोलेनाथ जी को बारंबार दंडवत प्रणाम करने लगे हैं। तो यहीं पर आज की इस कथा का विश्राम होता है। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री गौरी शंकर जी की श्रावण मास महात्म्य की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री गौरी शंकर जी भगवान की, जय श्रावण मास महात्म्य की। ओम नमः शिवाय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।